Hello students, welcome back with a new video. और इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 13 और उससे आगे के क्वेश्चंस, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 क्या है। In the given figure A O B is a diameter. देखिए ए ओ बी एक डायमीटर है सर्कल का जिसका सेंटर है ओ, ठीक है। हमें इसमें ए ओ सी एंगल दिया हुआ है 100 डिग्री। ए ओ सी ये वाला एंगल मतलब 100 डिग्री दिया हुआ है। Find B D C, B D C हमें ये वाला एंगल निकालना है, ये एंगल हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है। सबसे पहले इस एंगल की हेल्प से हम निकाल देंगे ये वाला एंगल, ठीक है, लीनियर पेयर से निकल जाएगा। तो हम लिख सकते हैं angle A O C plus angle, angle A O C plus B O C, B O C is equal to 180 degree, linear pair, ठीक है। ए ओ सी देखिए 100 दिया हुआ है, 100 डिग्री लगाया, plus angle B O C equals to 180 degree, और एंगल बी ओ सी निकालेंगे तो 180 माइनस 100, तो एंगल बी ओ सी हमारे पास आ गया 80 डिग्री, ठीक है, एंगल बी ओ सी। अब देखिए ये एंगल बी सी आर्क से बन रहा है, बी सी आर्क से, बी सी आर्क से angle subtend by an arc at the centre, ये वाला एंगल, ठीक है। और इसी आर्क से एक एंगल बन रहा है सरकमफ्रेंस के ऊपर, ये वाला, ठीक है। तो ये वाला एंगल इस एंगल का हाफ होगा, तो angle B D, angle B D C is equal to half angle B O C, B O C का हाफ होगा बी डी सी, ठीक है। यहां थ्योरम क्या लिखेंगे, वही पुरानी theorem, angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by the same arc in the remaining part of the circle. तो वही थ्योरम यहां लिख देंगे हम, ठीक है। Angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by the arc in the remaining part of the circle. So angle BDC हो जाएगा हाफ, BDC half हो जाएगा BOC का, BOC 80 है, इससे कैंसिल कर देंगे तो ये आएगा 40। So angle BDC is equal to 40 degree, this is our answer. Okay, तो ये है क्वेश्चन नंबर 13 और आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 14। तो this is question number 14। In the given figure find whether the points A B C D, A B C D, ये जो चार पॉइंट्स हैं ये कॉन्साइक्लिक है कॉन्साइक्लिक क्या होता है? कॉन्साइक्लिक होता है एक सर्कल के ऊपर पॉइंट जो आते हैं, एक सर्कल के ऊपर जो पॉइंट्स आते हैं उनको हम कॉन्साइक्लिक कहते हैं, ठीक है। तो हमें ये प्रूव करना है कि चारों पॉइंट्स कॉन्साइक्लिक हैं, मतलब ये चारों पॉइंट्स सर्कल के ऊपर आ रहे हैं। इसका मतलब हमें ये प्रूव करना है कि ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल को प्रूव करने के लिए क्या करना होगा, उसके ऑपोजिट एंगल अगर सप्लीमेंट्री होते हैं, ऑपोजिट एंगल्स को जोड़ के 180 डिग्री आता है तो वो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल ही होता है, ठीक है। एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के ऑपोजिट एंगल्स हमेशा 180 डिग्री के आते हैं, उनका सम 180 डिग्री आता है। तो अगर हमने या तो इन दोनों को सम 180 डिग्री प्रूव करना है या इन दोनों का सम 180 डिग्री प्रूव कर देना है, ठीक है। तो देखिए इसका फर्स्ट पार्ट है कब, जब x की वैल्यू हमारी 70 डिग्री हो, तो पहले 70 डिग्री के लिए चेक करते हैं, ठीक है, कि जब x की वैल्यू 70 होगी तब ये, अ, कॉन्साइक्लिक होंगे या नहीं होंगे, ठीक है। तो देखिए when x equals to 70 degree, जब x की वैल्यू 70 डिग्री होगी मतलब फर्स्ट पार्ट, तब एंगल ए डी सी कितना होगा, एंगल ए डी सी ये वाला एंगल कितना होगा, अगर ये 70 होगा तो ये लीनियर पेयर से निकाल देंगे, 180 डिग्री माइनस 70 डिग्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा 110 डिग्री। एंगल ए डी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी उस वक्त, 110। सिमिलरली यहाँ निकाल देंगे हम ए, ए बी सी, ये वाला एंगल निकाल देंगे, ठीक है। ये कैसे निकालेंगे, ये भी लीनियर पेयर होंगे दोनों, तो इनका सम भी 180 डिग्री होना चाहिए। 180 में से इसको माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा कौन सा एंगल ए बी सी, वो कैसे निकालेंगे, 180 degree minus angle, uh, C B E, C B E, यहाँ भी क्योंकि लीनियर पेयर बन रहा है और यहाँ भी लीनियर पेयर बन रहा था, ठीक है। तो एंगल ए बी सी कितना हो जाएगा, 180 degree minus C B E, C B E हमारे पास 110 डिग्री है, ठीक है, तो ये भी आ गया 70 डिग्री, कौन सा एंगल ए बी सी। अब ज़रा ध्यान से देखिए, ए डी सी और A B C, A D C ये वाला एंगल और ए बी सी ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल कैसे आ रहे हैं, इनको जोड़ के 180 डिग्री बन जाएगा, मतलब दोनों सप्लीमेंट्री हैं। Since angle A D C plus angle A B C equals to 180 degree, मतलब ये क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं और ऑपोजिट एंगल्स भी हैं ये, ठीक है। Therefore A B C D is a cyclic quadrilateral. तो ये साइक्लिक प्रूव हो गया, मतलब ये चारों पॉइंट्स कौन साइक्लिक हैं। तो हम लास्ट में लिख सकते, लिख सकते हैं hence A B C D are concyclic.
ठीक है, इसी तरह से जब हम 80 डिग्री रखेंगे, अगर आप यहाँ 80 डिग्री रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ 80 डिग्री रखेंगे तो ये, अ, 100 डिग्री आएगा, ए डी सी 100 रहेगा, लेकिन ये तो 70 ही रहेगा, ये तो 70 ही रहेगा ना, क्योंकि यहाँ से यहाँ पर तो 110 है तो ये तो 70 रहेगा और ये हो जाएगा 80। अगर हम इसे 80 रखेंगे तो ये 100 आएगा, और अगर ये 100 आया मतलब इन दोनों को जोड़ के तो नहीं आएगा फिर 180, क्योंकि 100 प्लस 70 तो 180 नहीं आएगा। मतलब बाकी सभी एंगल्स के लिए ये कॉन्साइक्लिक नहीं रहेंगे, सिर्फ 80 डिग्री के लिए, सिर्फ 70 डिग्री के लिए, सॉरी सिर्फ 70 डिग्री के लिए एक्स की वैल्यू अगर 70 होगी तब ही ये चारों पॉइंट्स कॉन्साइक्लिक होंगे। बाकी किसी भी वैल्यू के लिए एक्स की कोई और वैल्यू के लिए ये चारों पॉइंट्स कॉन्साइक्लिक नहीं होंगे, क्योंकि आप पुट करेंगे एक्स की जगह पर अगर कुछ और तो यहाँ पर कुछ और ही आएगा 110 के अलावा, और 110 के अलावा कुछ और आया तो उसमें 70 ऐड करके 180 नहीं आएगा, मतलब तब ये सप्लीमेंट्री नहीं रहेंगे। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 14 का सॉल्यूशन। अच्छा, इसको अगर आप सेकंड पार्ट को लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, when x equals to 80 then angle ADC कितना होगा, अगर ये 80 हो जाएगा तो ADC कितना होगा, angle ADC equals to 180 degree minus 80 that is 100। ठीक है, मतलब ये 100 डिग्री हो गया। अब अगर ये 100 है और ये तो 70 है, so angle ADC plus angle ABC equals to कितना आएगा, 100 प्लस 70 that is 170। इसका ये मतलब है कि ये दोनों को जोड़ के 180 नहीं आ रहा, which is not equal to 180, therefore ABCD is not a cyclic quadrilateral and hence A, B, C and D are not concyclic. ठीक है, यहाँ ये लाइन लिख देंगे क्योंकि यहाँ पर सिर्फ 70 वैल्यू रखने पर ही ये कॉन्साइक्लिक होंगे। ठीक है, दैट्स इट। चलिए करते हैं क्वेश्चन नंबर 15, और ये रहा question number 15। So students, this is question number 15। In the adjoining figure angle BAD is 65 degree, angle BAD ये एंगल हमारे पास 65 डिग्री है, angle ABD 70 degree, ABD is 70 degree and angle BDC is 45। ठीक है, ये वाला एंगल BDC 45 है। हमें निकालना क्या है, BCD, find angle BCD and ADB। BCD एक तो ये एंगल निकालना है और एक ADB, ADB ये एंगल निकालना है। ठीक है, इनको पॉइंट आउट कर देते हैं। एक तो ये एंगल निकालना है हमें और एक हमें ये वाला एंगल निकालना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ऑपोजिट एंगल्स सप्लीमेंट्री होंगे तो ये निकल जाएगा। ठीक है, since ABCD is a cyclic quadrilateral, ठीक है, therefore opposite angles are supplementary, so angle B A, angle B A D is angle B A D plus B C D, angle B C D is equal to 180 degree. Okay, because opposite angles of a cyclic quadrilateral are supplementary, लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और एंगल बी ए डी हमारे पास 65 डिग्री है, बी ए डी गिवन है 65 plus angle B C D equals to 180 degree and angle B C D is 180 degree minus 65 degree. So angle B C D आ गया हमारे पास 105 डिग्री, 15 डिग्री, 115 डिग्री। ओके, 180 में से 65 माइनस कर देंगे तो आप 115 आ जाएगा। उसके बाद देखिए फर्स्ट पार्ट हो गया, बी सी डी निकल गया। A D B, A D B, एक ट्रायंगल के तीन एंगल का सम 180 डिग्री होता है, दो एंगल दिए हुए हैं, तीसरा निकाल देंगे, ठीक है। Second part, this was the first part and this is second. In triangle A B D, angle B A D plus angle B D A, A D B, A D B plus angle A B D, ठीक है, इन सबको जोड़ के आएगा 180 degree. Why? Angle sum property of a triangle, angle sum property of a triangle, ठीक है। तो एंगल बी ए डी हमें गिवन है, एंगल बी ए डी कितना है देखिए, एंगल बी ए डी हमें दे रखा है angle bad, bad angle 65 degree plus A D B, A D B जो हमें निकालना है तो ए डी बी को एज इट इज लिखा रहने देते हैं, और A B D, A B D विलियर्स, A B D ये एंगल हमारा 70 डिग्री है, इक्वल्स टू 180 डिग्री, ठीक है। 70 प्लस 65 ये हो गया हमारा 135। So angle A D B is equal to 180 degree minus, this is 135 और ये आ जाएगा आपका 45, ठीक है। 180 माइनस 35 that is 45। So angle A D B हमारे पास कितना आ गया, angle A D B is equal to, A D B is equal to 45 degree, ठीक है। ये हमारा सेकंड पार्ट हो गया। इससे आगे कुछ और भी कह रहे हैं, hence show that A C is a diameter, ये भी शो करना है, तो इसको हम करते हैं यहाँ पर, ठीक है, देखिए ए सी डायमीटर शो करना है, A C this is diameter. अब डायमीटर होगा तो ये इधर एक सेमी सर्कल होगा, इधर भी एक सेमी सर्कल होगा। ठीक है, अगर हमने प्रूव कर दिया कि एक सेमी सर्कल है तो प्रूव हो जाएगा कि ए सी डायमीटर है। सेमी सर्कल प्रूव करने के लिए क्या कर सकते हैं हम, देखिए एक थ्योरम याद रखिए, आपको याद होगी, मैंने बताया था पीछे कि अगर कोई सर्कल है, ठीक है, और उसमें एक सर्कल ना होके एक सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल में बना हुआ एंगल ऑलवेज 90 डिग्री होता है। अगर ये डायमीटर होगा तो ये सेमी सर्कल होगा और ये वाला एंगल हमेशा 90 डिग्री होगा। कुछ ऐसा ही केस यहाँ पर है। ठीक है, देखिए ये वाला एंगल कितना डिग्री हो रहा है, 45 हमने इसे निकाला है अभी, कौन सा, A D B, A D B हमने निकाला है 45 डिग्री। ठीक है, ये भी पहले से 45 डिग्री गिवन है, तो ये टोटल एंगल कितना हो गया 90 डिग्री, और 90 डिग्री है, सर्कल में बना हुआ है। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये एक सेमी सर्कल हो गया। ठीक है, angle in a semi circle is always 90 degree. तो हम यहाँ लिख सकते हैं, पहले तो हम लिखेंगे angle A D C, angle A D C is equal to 45 plus 45 that is 90 degree. ठीक है, we know that, we know that angle in a semi circle is always 90 degree. अब ये 90 डिग्री हो गया, इसका मतलब ये प्रूव हो गया कि ये एक सेमी सर्कल है। ठीक है, और अगर ये सेमी सर्कल है तो ए सी, ए सी डायमीटर ही होगा। ठीक है, therefore A C is a diameter. Okay, so this is the, uh, this is our question number 15। और आइए चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर 16 पर। सो स्टूडेंट्स, ये रहा क्वेश्चन नंबर 16। In the given figure A B C D is a cyclic quadrilateral. A B C D एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। ठीक है, चारों कॉर्नर सर्कल पे टच कर रहे हैं, जिसके अंदर सी ए डी 25 डिग्री है, सी ए डी ये वाला एंगल 25 डिग्री है। ठीक है, A D B 35, A D B ये angle 35, A B D is 50, A B D this angle is 50 degree. ये तीन चीजें गिवन है और तीन ही चीजें पूछी हैं। Angle C B D, angle C B D, देखिए पहले ऐसे ही करते हैं, एंगल सी बी डी और एंगल सी ए बी दोनों सेम आर्क सी डी से बन रहे हैं। ठीक है, ये सी डी से दोनों सेम, सेम आर्क से बन रहे हैं। C B D, C A B, C A D दोनों इक्वल होंगे। ठीक है, तो लिख सकते हैं इसको Angle C B D is equal to angle C A D, C B D and C A D are equal, ठीक है। Why? Angles in same segment, angles in same segment, ठीक है, angle subtend by an arc in the same segment are equal, so this angle is equal to C B D. और सी बी डी कितना हो जाएगा, सी ए डी कितना है हमारे पास, C A D 25 degree, so this is also 25 degree, ठीक है। ये तो हो गया फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट देखिए सी ए बी, सेकंड पार्ट में क्या पूछा है, angle C A B cab, C A B कौन सा एंगल है, सी ए बी, ये वाला एंगल पूछ रहे हैं, ठीक है। देखिए एक ट्रायंगल के तीन एंगल का सम 180 डिग्री होगा, तो तीनों एंगल्स को मिला के 180 डिग्री होना चाहिए। इसको आप एक्स बोल दो, ठीक है, और तीनों को ऐड कर लेते हैं। सो एंगल सी ए बी यहीं से स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इसको लिखते हैं यहाँ पर in triangle, in triangle A B D, तीन एंगल का सम 180 डिग्री होगा। Angle A B D, angle A B D plus angle B D A या A D B plus angle ये वाला बी ए डी, इन तीनों को मिला के 180 बनेगा। वाई? एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। अब ए बी डी कितना है, देखिए A B D, A B D given है 50 डिग्री, ये वाला angle 50 degree plus A D B कितना है, ये भी गिवन है A D B 35, A D B ये भी गिवन है 35, प्लस बी ए डी क्या है, देखिए बी ए डी दो एंगल से बना है, 25 प्लस एक्स, ठीक है, इक्वल्स टू 180 डिग्री। ये सब ऐड कर लेंगे हम तो कितना बनेगा, ये हो जाएगा 60 plus 50, 60 plus 50, 110 plus x equals to 180 degree and x equals to 180 degree minus 110, that is 70 degree. तो ये एंगल हमारे पास आ गया 70 डिग्री, ठीक है। It means C A B, C A B यहाँ लिख सकते हैं, therefore angle C A B, therefore angle C A B is equal to 70 degree, ठीक है।
उसके बाद अब हमें निकालना है angle A C B, A C B third part, A C B ये वाला एंगल। देखिए फिर से वही एक ये वाला एंगल ए डी बी और A C B same arc से सेम सेगमेंट में बन रहे हैं दोनों, ठीक है, सेम आर्क से तो इक्वल होंगे। तो यहाँ लिख देते हैं इसको थर्ड पार्ट को, angle A C B, A C B is equal to A C B किसके बराबर होगा, A D B, angle A D B, Y, फिर से angles in same segment, angles in same segment, ठीक है। एंगल ए सी बी कितना हो गया, ए डी बी कितना है, A D B is thirty five, so ये भी थर्टी फाइव हो गया, दैट्स इट। तो ये है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के तीनों पार्ट्स। और अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, और ये रहा हमारा question number seventeen. So students this is question number seventeen. In the given figure A B and D C are parallel, A B and D C ये दो लाइन पैरेलल हैं सर्कल के अंदर। Angle B C E is eighty degree, angle B C E ये एक्सटीरियर एंगल है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है एक, और उसका एक्सटीरियर एंगल दिया हुआ है एट्टी डिग्री, ठीक है। और angle B A C, B A C ये एंगल ट्वेंटी फाइव है हमारे पास। देखिए दो ही चीज़ें गिवन है, और एक तीसरी ये है कि ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं A B and C D. और हमें निकालने हैं तीन parts, C A D, C B D और ए डी सी, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं C A D, C A D ये वाला एंगल, ये एंगल कितना डिग्री का होगा, ठीक है। देखिए exterior angle of a quadrilateral, cyclic quadrilateral is equal to interior opposite angle. ये थ्योरम भी मैंने आपको बताई थी। अगर एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, और उसका कोई एक्सटीरियर एंगल होता है ये वाला, तो ये इंटीरियर अपोजिट एंगल के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ वही केस है, एट्टी डिग्री इस पूरे के बराबर होगा, angle B A D, angle B A D के बराबर होगा ना बी सी ई। यहाँ लिख सकते हैं angle B A D bad angle किसके बराबर होगा, angle B C E, B C E इसके बराबर होगा। अब यहाँ रीजन क्या लिखेंगे, exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to the interior opposite angle, ठीक है, ये रीजन हो गया। तो बी ए डी कितना हो जाएगा, एंगल बी ए डी हमारे पास हो जाएगा, एंगल बी ए डी को दो पार्ट में ब्रेक कर लेते हैं क्योंकि हमें निकालना ये वाला है। एंगल बी ए डी को क्या लिख देंगे, D A C या सी ए डी है ना, जो निकालना है, angle C A D plus, देखिए इसको ही मैं यहाँ लिख रहा हूँ, है ना, बी ए डी को, बी ए डी को लिखा C A D plus B A C, ठीक है, C A D plus angle B A C, इसको दो पार्ट में ब्रेक कर लिया, ये equals to B C E, B C E ये 80 डिग्री है, गिवन है, ठीक है। ये वाला एंगल भी हमारे पास है B A C, B A C is 25 degree, so angle C A D plus 25 degree equals to 80 degree, और एंगल सी ए डी हमारे पास आ जाएगा 85, sorry 80 minus 25 that is 55 degree. Angle C A D हमारे पास आ गया 55 डिग्री, ठीक है। उसके बाद इसका करते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में क्या पूछा है, सेकंड पार्ट में पूछा है हमारा सी बी डी, सी बी डी या कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा, सी बी डी है, ये वाला एंगल पूछा है, ठीक है। अब देखिए सी बी डी और सी ए डी सेम आर्क से सेम सेगमेंट में बन रहे हैं दोनों एंगल, ये दोनों एंगल इक्वल होंगे, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं angle C B D, C B D is equal to angle C A D, C A D. Why? Angles in, angles in same segment, angles in same segment, okay. So angle C B D ये भी हमारे पास हो जाएगा सी ए डी के बराबर, जो कि 55 डिग्री है, 55 डिग्री, ठीक है। ये इसका सेकंड पार्ट हो गया। थर्ड पार्ट देखिए A D C, A D C ये एंगल निकालना है, ठीक है। अब देखिए दो पैरेलल लाइंस जब होती हैं और कोई ट्रांसवर्सल जब इस तरह से काटती है तो ये को इंटीरियर एंगल्स होते हैं और इनका सम 180 डिग्री होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही कैसे दो पैरेलल लाइंस, अब ये पैरेलल लाइंस का यूज़ अब होगा, दो पैरेलल लाइंस हैं और ये ट्रांसवर्सल हो गई तो ये इंटीरियर एंगल्स हो गए दोनों और इनका सम क्या होगा 180 डिग्री, ठीक है। यहाँ लिखते हैं third part, since A B is parallel to C D या डी सी या सी डी जो भी दिया हुआ है, ठीक है, A B is parallel to C D, therefore angle B A D, angle B A D plus B A D plus A D C, angle A D C, B A D plus A D C, ये दोनों एंगल का सम होगा 180 degree. Why? Co interior angles, co interior angles, ठीक है। अब बी ए डी एंगल हमारे पास है क्या, B A D, B A D अभी हमने निकाला है, बी ए डी नहीं निकाला, ये एंगल अभी हमने निकाला है C A D, C A D कितना है देखिए 55, ठीक है, तो ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा, B A D, B A D हो जाएगा 25 प्लस 55, ठीक है, बी ए डी हो गया 25 ये वाला plus 55 plus angle A D C is equal to 180 degree, ठीक है, ए डी सी। अब ए डी सी निकालेंगे तो इन दोनों को प्लस करके उधर भेज देते हैं, और ये angle A D C, angle A D C हमारे पास आ जाएगा 180 डिग्री माइनस ये हो गया हमारे पास 55 प्लस ये 80 हो जाएगा, ठीक है, और ये आ जाएगा आपके पास 100 डिग्री। एंगल ए डी सी कितना आ गया 100 डिग्री, ठीक है, तो ये इसका थर्ड पार्ट हो गया। और इस तरह से कंप्लीट होता है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। तो ये रहा question number 18। In the given figure A B C D is a cyclic quadrilateral. देखिए A B C D cyclic quadrilateral है, ठीक है, जिसकी side C D has been produced. C D ये वाली साइड को प्रोड्यूस किया गया है, बाहर एक्सटीरियर एंगल बना दिया गया है ये, ठीक है, ये एक एक्सटीरियर एंगल बना दिया गया बाहर। और बी ए बी सी बराबर गिवन है, बी ए ये वाली side A B and B C ये वाली साइड इक्वल है, ठीक है। Angle B A C 40 degree, B A C ये एंगल 40 डिग्री है, हमें निकालना है A D E, A D E exterior angle जो है। अभी आपको पता है एक्सटीरियर एंगल किसके बराबर होता है, exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to interior opposite angle, ठीक है, ये इसके बराबर होगा। ये एंगल कैसे निकालेंगे, देखिए एक ट्राइंगल के तीन एंगल का सम 180 डिग्री होता है, हमें एक पता है, अगर ये दूसरा पता लग जाए तो ये भी निकाल दिया जाएगा। ये दूसरा देखिए एक ट्राइंगल में दो साइड जब बराबर होती हैं तो वो आइसोसेलेस ट्राइंगल होता है और उसके दो ऑपोजिट एंगल भी बराबर होते हैं। ये भी 40 डिग्री हो जाएगा, 40 40 80 और ये हो जाएगा 100 और ये भी हो जाएगा 100, ठीक है। तो इस तरह से करते हैं, इसको लिखते हैं पहले, सबसे पहले in triangle A B C, in triangle A B C, ठीक है, A B is equal to, या बी ए लिख देते हैं क्योंकि बी ए लिखा हुआ है उन्होंने, B A is equal to B C, ये चीज़ तो हमें गिवन है, ठीक है। तो इनके ऑपोजिट एंगल्स आपस में बराबर होंगे, बी ए का ऑपोजिट एंगल ये हो गया बी सी ए, ठीक है, angle B C A is equal to B C का ऑपोजिट एंगल, बी सी का ऑपोजिट एंगल ये हो गया है ना, B A C, angle B A C. Reason क्या देंगे, opposite angles of opposite angles to equal sides, equal sides, equal sides के ऑपोजिट एंगल्स हैं, ठीक है। तो ये angle B C A, B C A B A C के बराबर होगा, मतलब ये भी 40 डिग्री हो गया। सो एंगल बी सी ए हमारे पास हो गया 40 डिग्री, ठीक है। अब इसी ट्राइंगल में, ए बी सी ट्राइंगल में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा। Also Angle B A C, angle B A C plus angle, B C A plus angle A B C, तीनों एंगल का सम होगा 180 डिग्री। अब हमारे पास बी ए सी है, B A C, B A C देखिए बी ए सी कहाँ है, B A C 40 degree given था 40, और बी सी हमने निकाला वो भी 40 है। एंगल ए बी सी अब निकाल देंगे, ठीक है, तो एंगल ए बी सी कितना हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 80, 40 एंड 40 80 हो गया। सो एंगल ए बी सी हमारे पास आ गया 100 डिग्री, ठीक है। ए बी सी कौन सा एंगल आया, ये वाला। और अब एक थ्योरम का यूज़ करेंगे जो ये कहता है कि exterior angle of a triangle is sorry exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to interior opposite angle, ठीक है। तो angle A D E, A D E किसके बराबर होगा, ए बी सी के बराबर, A B C is equal to angle A B C. Why? Exterior angle of a cyclic quadrilateral is equal to interior opposite angle, ठीक है। So angle A D E is equal to A B C. What is A B C? A B C हमने निकाला है अभी 100 डिग्री, तो ये भी हो गया हमारा 100 डिग्री। ओके।